Oracle database सीखने के लिए हमारे चैनल LearnCoding को सब्सक्राइब करें। आज का हमारा टॉपिक है sql privileges। SQL में ये privileges क्या होता है, इसे कब परफॉर्म करना चाहिए और परफॉर्म करने से हमें क्या प्रॉफिट होता है, हम ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताएंगे प्रैक्टिकल के साथ। लेकिन सबसे पहले what is privileges, privileges का मतलब क्या होता है आपको वो समझना चाहिए। सिंपल वर्ड में कहें तो किसी को परमिशन देना और उससे परमिशन लेना ही privileges कहलाता है। privileges मतलब परमिशन। तो यहाँ पे मैंने लिखा है privileges is a permission given by database administrator. Privileges एक तरह का परमिशन होता है जो कि डीबीए द्वारा हमें दिया जाता है, ठीक है। हम जब भी अपने डेटाबेस से कनेक्ट होते हैं तो हम सिस्टम यूज़र के साथ कनेक्ट होते हैं, ठीक है। तो सिस्टम यूज़र हमें बहुत सारी privileges पहले से ही दे रखा है, जैसे हम अपना टेबल बना सकते हैं, ठीक है, रीनेम कर सकते हैं, अल्टर कर सकते हैं। तो उसी तरह आप चाहें ना खुद का भी यूज़र क्रिएट कर सकते हैं बिल्कुल सिस्टम यूज़र की तरह, और उसे आप खुद से परमिशन दे सकते हैं, privileges दे सकते हैं। वही कहलाता है हमारा sql का privileges, जिसमें आप खुद का भी यूज़र क्रिएट कर सकते हैं और उसे सारी चीज़ें करने की परमिशन दे सकते हैं, ठीक है। It provides right to execute a particular type of SQL statements. जैसे it also gives right to connect the database and create a table in your schema. देखो privileges जो है ना वो हमें राइट देता है कि हम खुद का यूज़र भी क्रिएट कर सके और उसके साथ कनेक्ट होके वहाँ पे हम अपना सारा काम कर सकते हैं जो यूज़र हमने खुद से क्रिएट किया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ आप कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ privileges में, बाकी और कहीं नहीं मिलेगा आपको। तो आपको याद क्या रखना है, SQL DCL command deals with privileges. SQL का जो DCL command होता है वही privileges से डील करता है। इसमें दो कमांड आपको देखने मिलेगा, हम थोड़ी देर में आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप याद क्या रखेंगे, आप रखेंगे कि जो भी privileges है ना उसको टू पार्ट में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला पार्ट होता है सिस्टम privileges। सिस्टम privileges जो कि DDL command से डील करता है, जैसे क्रिएट, रीनेम, लॉक, ठीक है, ये सारा ड्रॉप, ये सारा क्या हो गया हमारा सिस्टम privileges का कमांड, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट privileges जो किसी भी डेटा या रिकॉर्ड पे काम करता है, जैसे इंसर्ट, अपडेट, डिलीट, सेलेक्ट, ये सभी हो गए ऑब्जेक्ट privileges। सिस्टम privileges में आप क्रिएट कर सकते हैं कोई चीज़, जैसे टेबल, व्यू, स्कीमा, सेशन, ठीक है, ये सारी चीज़ें। अभी SQL provides two DCL command to manipulate the privileges में काम करने के लिए दो DCL command है। पहला होता है ग्रांट। grantcommand का यूज़ करके आप क्या कर सकते हैं, किसी भी यूज़र को एक्सेस दे सकते हैं कि वो अपना खुद का काम कर सके। It helps to provide any kind of access to any user. सबसे पहली बात तो आप अपना खुद का यूज़र क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद यूज़र क्रिएट करने के बाद आप जो जो एक्सेस उसको देना चाहते हैं आप दे सकते हैं, चाहे आप सिस्टम लेवल का दें या फिर ऑब्जेक्ट लेवल privileges का एक्सेस दें।
और रिवोक से आप क्या कर सकते हैं, जो भी एक्सेस आपने ग्रांट में दिया हुआ है अगर वो एक्सेस आप वापस लेना चाहते हैं तब आप यूज़ करेंगे रिवोक। ये कमांड क्या करता है, it is use to take back the access from the users. ठीक है, यूज़र से सारा एक्सेस आप ले सकते हैं रिवोक की मदद से। तो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम सिस्टम यूज़र से कनेक्ट होंगे अपने डेटाबेस में। उसके बाद हमारे पास सिस्टम यूज़र में ही एक टेबल रहेगा ईएमपी नाम का। फिर हम क्या करेंगे, खुद का एक यूज़र क्रिएट करेंगे और वहाँ पे सारा privileges हम परफॉर्म करेंगे। तो चलिए प्रैक्टिकल सेशन में हम मूव करते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, अपने डेटाबेस से कनेक्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पे हमें लिखना क्या पड़ेगा, हमें लिखना पड़ेगा कनेक्ट। फिर यूज़र नेम हमारा है system, system user by default होता है, ठीक है, डेटाबेस का। अभी यहाँ पे हम पासवर्ड हिट करेंगे तो देखिए हम कनेक्ट हो चुके हैं अपने डेटाबेस, लेकिन हम किस यूज़र के साथ कनेक्ट हुए हैं, सिस्टम यूज़र के साथ। तो इस सिस्टम यूज़र में मेरे पास एक टेबल है, ठीक है, हम आपको दिखाना चाहेंगे ईएमपी नाम का टेबल है मेरे पास। ये देखिए, अब अगर आपको ग्रांट और रिवोक बढ़िया से समझना है तो आपको सिस्टम की तरह ही एक यूज़र क्रिएट करना पड़ेगा, तभी आप ग्रांट और रिवोक का मतलब समझ पाएंगे। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक यूज़र बनाते हैं, उसके बाद हम उस यूज़र को privileges देना स्टार्ट करेंगे। तो कैसे बनता है यूज़र, हम लिखेंगे क्रिएट यूज़र, यूज़र का नेम हम ले लेते हैं ankush, ठीक है, ये यूज़र का नेम है, आइडेंटिफाइड बाय, उसके बाद यहाँ पे हमारा पासवर्ड होगा, तो पासवर्ड हम ले लेते हैं पीडब्ल्यूडी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक मैसेज क्या आया, create user ankush identified by user already available है डेटाबेस में। हम कोई और नेम ले लेते हैं, जैसे यहाँ पे हम नेम ले लेते हैं akhilesh. तो आप देखो यूज़र क्रिएटेड, हमारा यूज़र बन चुका है। अब हमारे पास दो यूज़र है, पहला यूज़र है अपना सिस्टम जिसमें ये ईएमपी टेबल है, और सिस्टम यूज़र ईएमपी टेबल के साथ कुछ भी कर सकता है, insert, update, delete, alter, rename, जो भी करना चाहे सिस्टम यूज़र इस ईएमपी टेबल के साथ कर सकता है। लेकिन अभी जो हमने akhilesh यूज़र बनाया ये कुछ भी नहीं कर सकता ईएमपी टेबल के साथ। तो चलिए हम आपको अब मेन कहानी समझाते हैं। एक और विंडो हमारे सामने है यहाँ पे, ठीक है। सबसे पहले हमें करना क्या होगा, अपने यूज़र से कनेक्ट होना पड़ेगा। तो कनेक्ट होने के लिए हम क्या लिखेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे कनेक्ट, उसके बाद यूज़र नेम। यूज़र नेम हमने क्या लिया है, देखिए यहाँ पे akhilesh। अभी हम akhilesh यूज़र के साथ कनेक्ट होंगे। पासवर्ड डाल देते हैं पीडब्ल्यूडी।
तो यहाँ पे देखिए user Akhilesh lacks create session privileges to login denied. तो देखिए यहाँ पे ये बोल रहा है कि आप कनेक्ट नहीं हो सकते akhilesh यूज़र के साथ। क्यों? क्योंकि ये जो akhilesh यूज़र हमने बनाया है ना, इसको कनेक्ट होने का privileges हमने प्रोवाइड ही नहीं किया है। तो सबसे पहले akhilesh यूज़र को कनेक्ट होने का privileges देना पड़ेगा, यानी ग्रांट देना पड़ेगा। तो जब भी हम किसी को कुछ भी परमिशन देते हैं तो हम ग्रांट क्वेरी फायर करते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे ग्रांट, उसके बाद कनेक्ट, फिर टू और अपने यूज़र का नेम कि आप किस यूज़र को कनेक्ट होने का परमिशन दे रहे हो। तो हम akhilesh को दे रहे हैं। यहाँ पे देखो ग्रांट सक्सीड। अब यहाँ पे आते हैं, अभी देखिएगा हमारा जो akhilesh यूज़र है वो कनेक्ट हो पाएगा क्योंकि उसको कनेक्ट होने का ग्रांट परमिशन हमने दे दिया है। पासवर्ड डाल देते हैं पी डब्ल्यू डी कनेक्टेड, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक बात क्या याद रखना पड़ेगा कि हम akhilesh यूज़र के साथ कनेक्ट हो चुके हैं। अब जब कनेक्ट हो चुके हैं तो अब ये जो akhilesh यूज़र है ना, ये क्या बोल रहा है कि मैं इस EMP टेबल को एक्सेस करना चाहता हूँ जो सिस्टम यूज़र में है, ठीक है। तो क्या ये कर लेगा देखते हैं। Select star from system user में एक टेबल है EMP, इसीलिए हम लिख रहे हैं सिस्टम डॉट EMP। तो यहाँ पे देखिए टेबल और view does not exist. Akhilesh user के लिए EMP टेबल एग्जिस्ट नहीं है, एक्सेस नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि akhilesh यूज़र को सिस्टम यूज़र ने सिर्फ एक ही ग्रांट परमिशन दिया है कनेक्ट होने के लिए, सेलेक्ट करने का परमिशन नहीं दिया गया है इसको। तो अगर akhilesh टेबल को देखना चाहता है तो वो क्या करेगा, उसको सेलेक्ट का ग्रांट परमिशन भी हमें देना पड़ेगा। यहाँ पे हमें क्वेरी लिखना पड़ेगा ग्रांट, ठीक है। यहाँ पे हम लिखेंगे ग्रांट, उसके बाद हम सेलेक्ट परमिशन देना चाहते हैं, सेलेक्ट ऑन टेबल का नेम EMP, मतलब EMP टेबल के रिकॉर्ड को सेलेक्ट करने का ग्रांट परमिशन हम किसको देना चाहते हैं, akhilesh यूज़र को। तो यहाँ पे देखिए ग्रांट सक्सीड, इसका मतलब अब akhilesh यूज़र टेबल को सेलेक्ट करके देख सकता है। सेम क्वेरी अगर हम फायर करें यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए अभी हम akhilesh यूज़र से कनेक्टेड है और akhilesh यूज़र डेटाबेस के साथ कनेक्ट भी हुआ है, ठीक है, और EMP टेबल को एक्सेस भी कर पा रहा सेलेक्ट कमांड की मदद से जो सिस्टम यूज़र के पास है, क्योंकि सिस्टम यूज़र ने सेलेक्ट का परमिशन भी दे दिया है akhilesh यूज़र को और कनेक्ट होने का परमिशन तो हमने पहले ही दे दिया था। अब अगर हम यहाँ पे ये जो akhilesh यूज़र है ये कुछ रिकॉर्ड को डिलीट करने की कोशिश कर रहा है, जैसे ये चाहता है कि जिसका ई I D 80 है वो रिकॉर्ड डिलीट हो जाती है, इसने लिखा डिलीट फ्रॉम EMP, Where W H E R E where E I D equal eighty, ठीक है। तो यहाँ पे हमें सिस्टम लिखना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये सिस्टम यूज़र का टेबल है। तो इनसफिशियंट privileges यहाँ पे एरर आ चुका है, मतलब डिलीट करने का, डेटा को डिलीट करने का privileges akhilesh यूज़र के पास नहीं है क्योंकि सिस्टम यूज़र ने प्रोवाइड नहीं किया। लेकिन अब अगर यहाँ पे हम डिलीट का ग्रांट भी दे देते हैं, ग्रांट सक्सीड, अब ये डिलीट कर सकता है क्योंकि इसको परमिशन मिल चुका है सिस्टम यूज़र से जिसके पास EMP टेबल है, तब ये डिलीट कर सकता है। देखिए वन रो डिलीटेड। हम अपना अगर टेबल देखें तो देखो यहाँ पे 80 वाला रिकॉर्ड नहीं है, पहले देखो यहाँ पे ये रिकॉर्ड था, ठीक है। तो आप जो जो परमिशन यहाँ से देंगे, आपका जो यूज़र है जिसको आप परमिशन दे रहे हो वो उतना ही काम कर सकता है, उसके अलावा वो कुछ और नहीं कर सकता। जैसे हमने डिलीट, सेलेक्ट, कनेक्ट ये परमिशन दे दिया। अब मान लो मुझे रिकॉर्ड इंसर्ट करना है, ठीक है, हम लिखते हैं insert into system dot E M P values. सबसे पहले ई I D हम दे देते हैं 50, एम्प्लॉय का नेम हम क्या दे दें, एम्प्लॉय का नेम हम दे देते हैं आमिर, उसके बाद एड्रेस दे देते हैं हम यहाँ पे आमिर का। तो क्या ये रिकॉर्ड इंसर्ट कर पाएगा, देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए इनसफिशियंट privileges, इसका मतलब ये इंसर्ट भी नहीं कर सकता क्योंकि इंसर्ट का privileges सिस्टम यूज़र ने नहीं दिया हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, एक बार में ही अगर आपको सभी privileges देना है, सेलेक्ट, डिलीट, सब कुछ आपको एक बार में ही देना है, तो आप लिखेंगे ग्रांट ऑल टू akhilesh, ठीक है। अगर आप ऑल लिख देते हैं तब क्या होगा, सारा privileges akhilesh यूज़र के पास चला जाएगा जो सिस्टम यूज़र के पास ऑलरेडी है EMP टेबल के लिए। तो यहाँ पे ऑन लिखना पड़ेगा, ठीक है, ग्रांट ऑल, उसके बाद किस टेबल का privileges दे रहे, EMP टेबल का सारा privileges दे रहे akhilesh यूज़र को हम। ग्रांट सक्सीड। अब देखिएगा akhilesh यूज़र रिकॉर्ड इंसर्ट कर पाएगा, one row created, record insert हो चुका है। आप यहाँ पे देखो ये रहा रिकॉर्ड, ठीक है। अगर अब अपडेट भी करना चाहें तो हम अपडेट कर सकते हैं क्योंकि हमने ऑल का परमिशन दे दिया है। अपडेट, उसके बाद टेबल का नेम है system dot E M P set. हम चाहते हैं कि ये जो नेम है ankush ये हो जाए अल्ताफ, ठीक है, नहीं ये हो जाए अनीस। तो क्या लिखेंगे, वेयर नहीं नेम इक्वल, तो नेम हो जाए अनीस जिसका ई I D क्या है, जिसका ई I D है 20।
तो यहाँ पे देखो one row updated, Akhilesh user update भी कर पा रहा है रिकॉर्ड को। यहाँ पे देखिए 20 आईडी अनिस बन चुका है, पहले जबकि ये ankush था। तो हम इंसर्ट भी कर पा रहे हैं, अपडेट भी कर पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे ऑल का परमिशन दे दिया। ऑल का मतलब क्या होता है कि EMP टेबल का जितना भी privileges सिस्टम टेबल के पास था वो सारा privileges अभी हमारे akhilesh यूज़र के पास आ गया। जो सिस्टम यूज़र के पास था वो सिस्टम के पास तो है ही, लेकिन अभी akhilesh यूज़र के पास भी आ चुका है। तो क्या यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि DML ऑपरेशन तो हम परफॉर्म कर पा रहे हैं, इंसर्ट, अपडेट, डिलीट। अब, अब ये जो सिस्टम यूज़र है ये क्या चाहता है कि इसने जो भी परमिशन दिया हुआ है akhilesh यूज़र को ये अब वापस लेना चाहता है। तो सबसे पहले सिस्टम यूज़र बोल रहा है कि मुझे डिलीट वाली परमिशन वापस लेनी है akhilesh यूज़र से। अब मैं नहीं चाहता कि वो EMP टेबल का कुछ भी रिकॉर्ड डिलीट करे। तो यहाँ पे वो सिस्टम यूज़र क्वेरी फायर करेगा रिवोक, उसके बाद डिलीट। डिलीट वाली परमिशन ले रहा किससे, सिस्टम का जो EMP टेबल है उससे लेना चाहता है। यूज़र का नाम किसको दिया था इसने, akhilesh को। तो अब ले रहा तो लिखेगा फ्रॉम akhilesh। तो यहाँ पे रिवोक सक्सीड, इसका मतलब परमिशन वापस ले लिया है सिस्टम यूज़र ने। अब अफ-, akhilesh यूज़र डिलीट नहीं कर सकता। जैसे डिलीट वाला क्वेरी हम यहाँ पे फायर किए थे, तो अभी देखो इनसफिशियंट privileges अब डिलीट नहीं कर सकता akhilesh यूज़र, क्योंकि डिलीट करने का परमिशन वापस ले लिया गया है। अब अगर सिस्टम यूज़र बोल रहा है कि मुझे सारी परमिशन वापस लेनी है, तो वो क्या करेगा, ऑल लिखेगा। नहीं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, आप लिख सकते हैं इंसर्ट कॉमा, उसके बाद जितने भी परमिशन आप दिए थे इस तरह से कॉमा दे दे के भी आप लिख सकते हैं, लेकिन आप डायरेक्ट यहाँ पे लिख दो ऑल। तो रिवॉक सक्सीड, इसका मतलब अब akhilesh यूज़र EMP टेबल के साथ कुछ भी नहीं कर सकता, सारी परमिशन वापस ले ली गई है। जैसे सेलेक्ट भी नहीं कर सकता रिकॉर्ड को, क्योंकि ऑल का मतलब क्या, हमने सारी परमिशन वापस ले ली। ठीक है, अब क्या कनेक्ट हो सकता है, देखते हैं यहाँ पे ये कनेक्ट हो सकता है कि नहीं, क्योंकि हमने सारी परमिशन वापस ली तो DML का परमिशन हमने वापस लिया है, जबकि कनेक्ट DML का पार्ट नहीं होता। यहाँ पे हम लिखेंगे akhilesh पासवर्ड PWD। तो यहाँ पे देखिए कनेक्ट, कनेक्ट का जो ग्रांट परमिशन दिया था अभी भी वो वापस नहीं लिया गया है सिस्टम यूज़र की तरफ से। तो कनेक्ट वाला परमिशन को स्पेशली वापस लेने के लिए अलग से क्वेरी फायर करना पड़ेगा, रिवोक कनेक्ट, उसके बाद फ्रॉम akhilesh। तो ये वाला कनेक्ट होने का privileges भी जो सिस्टम यूज़र ने प्रोवाइड किया था इसने वो भी वापस ले लिया। अब ये कनेक्ट भी नहीं हो सकता।
पी डब्ल्यू डी। तो यहाँ पे देखिए अब akhilesh यूज़र कनेक्ट भी नहीं हो सकता। तो देखो हम यहाँ पे सिंपल सा काम किए, सिस्टम यूज़र के पास एक टेबल था ईएमपी नाम का, तो सिस्टम यूज़र ईएमपी टेबल के साथ कुछ भी डीएमएल ऑपरेशन परफॉर्म कर सकता है क्योंकि उसी का टेबल है, अपडेट इंसर्ट डिलीट। फिर हम क्या किया, एक यूज़र बनाए, हम चाहते हैं कि वो भी ईएमपी टेबल में डीएमएल ऑपरेशन परफॉर्म कर पाए, इंसर्ट अपडेट डिलीट। तो हमने ग्रांट देना स्टार्ट किया, ठीक है। उसके बाद हम ग्रांट ऑल की मदद से सारी परमिशन दिए, फिर हम रिवोक ऑल की मदद से जब सारी परमिशन वापस ले लिए akhilesh यूज़र से, तो सारी परमिशन वापस हुई डीएमएल कमांड की, यानी इंसर्ट अपडेट डिलीट वाली, कनेक्ट वाली परमिशन वापस नहीं हुई, ठीक, ठीक है। इसीलिए कनेक्ट वाली परमिशन वापस लेने के लिए अलग से हमें ये क्वेरी फायर करनी पड़ी। ऑल से आप डीएमएल की परमिशन दे सकते हैं किसी भी पर्टिकुलर टेबल का, जैसे सिस्टम यूज़र में बहुत सारे टेबल है, लेकिन हम सिर्फ एक ईएमपी टेबल का ही privileges प्रोवाइड किए थे इस यूज़र को, उसके बाद हम वापस ले लिए। तो उम्मीद करते हैं आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।